नमस्कार, मैं हूं Suresh Chavhanke और आप देख रहे हैं बिंदास बोल। आज नौ बजे हम विशेष बिंदास बोल आपके सामने लेकर आए हैं, जो दिल्ली के जामा मस्जिद से जुड़ा हुआ इमाम बुखारी का मसला है। आपको याद होगा जैसे हमने अकबरुद्दीन ओवैसी का मसला चलाया था, वैसे ही हमने इमाम बुखारी का भी पिछले साल नौ दिन चलाया था। तमाम वारंट के बाद, तमाम गैरकानूनी कार्रवाइयों के बाद भी इमाम को किसी ने हाथ लगाने की हिम्मत क्यों नहीं की, यह हमारा तब कहना था। लेकिन देश में सत्ता का परिवर्तन हुआ, माहौल का बदलाव हुआ और बदलते माहौल को ना समझने वाले इमाम का अब बदलाव होने की बारी आई है और स्थिति बदल गई है। इसी विषय पर हम आपके सामने बात करेंगे आज पूरे इस कार्यक्रम में। हमारे साथ रहेंगे आ, अपने आप को शाही इमाम कहने वाला इमाम भी जिनसे डरता है, ऐसे सोहेल खान जी, आपका स्वागत है। हमारे साथ रहेंगी अनीता सिंह जी, BJP की अनिला सिंह जी BJP के प्रवक्ता है, और हमारे साथ रहेंगे मशहूर एडवोकेट एम एल शर्मा जी। आप सभी के साथ इस कार्यक्रम को हम शुरू करेंगे। पहले जरा मुद्दे को देखते हैं।
दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली जामा मस्जिद के इमाम सैयद अहमद बुखारी को तगड़ा झटका देते हुए उत्तराधिकारी चुनने वाले समारोह दस्तारबंदी को कानूनी मान्यता देने से इनकार कर दिया है। साथ ही अदालत ने बुखारी समेत आठ पक्षों को नोटिस जारी कर ये जवाब मांगा है कि वक्फ बोर्ड की संपत्ति होने के बावजूद कैसे मस्जिद का नायब इमाम निजी तरीके से चुन लिया गया। हालांकि हाईकोर्ट ने दस्तारबंदी कार्यक्रम पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। इस मामले में याचिकाकर्ता अजय गौतम ने इमाम के साथ शाही लगाने को गलत बताया।
माननीय उच्च न्यायालय में हमने एक प्रेयर लगाई थी कि पहली बात तो जो शाही शब्द है, हिंदुस्तान में यूनियन ऑफ इंडिया का शासन है, एक चुनी हुई सरकार आती है, कोई शाह नहीं है। अठारह सौ सत्तावन में जो शाह सिस्टम था खत्म हो गया था, इंडियन जो क्वीन मैजेस्टी थी उसका शासन आ गया था। तो इसलिए जो शाही शब्द है ये हमेशा के लिए खत्म होना चाहिए, क्योंकि शाही का टाइटल इस्तेमाल करके जो देश की भोली वाली जनता है, चाहे वो मुसलमान लोग हैं या जो भी हैं, उनको ये मूर्ख बनाने की ये सारी का सारा माध्यम है। दूसरा, हमने ये प्रेयर करी थी कि जो नायाब इमाम को जो अपॉइंट किया जा रहा है उसको अपॉइंट करने की पावर सिर्फ दिल्ली वक्फ बोर्ड के अंदर है। वक्फ बोर्ड का कानून है, जिसकी ये प्रॉपर्टी है वो इसको टेक ओवर करे, एक ऐतिहासिक धरोहर है, अब इसको सेंट्रल गवर्नमेंट अपने उसमें ले।
हाईकोर्ट ने साफ करते हुए कहा कि कानूनन बुखारी को अपने बेटे को नायब इमाम चुनने का अधिकार नहीं है, क्योंकि दिल्ली जामा मस्जिद दिल्ली वक्फ बोर्ड की संपत्ति है और सैयद अहमद बुखारी महज उसके कस्टोडियन है। लिहाजा वक्फ बोर्ड ही दिल्ली जामा मस्जिद का इमाम या फिर नायब इमाम चुन सकता है। लेकिन अदालत ने यह भी साफ कर दिया कि वो दस्तारबंदी को नहीं रोकेगा, क्योंकि वो एक निजी कार्यक्रम है जिसका आयोजन मस्जिद में ही कई सौ साल से रहने वाले लोग कर रहे हैं।
कोर्ट ने अब ये फैसला किया है कि दस्तारबंदी उसका प्राइवेट फंक्शन है, वो कर सकता है और क्योंकि वो बहुत अरसे से वो फैमिली वहां पर जामा मस्जिद में रह रही है, इसलिए इस समय उनको वहां से हटाना, इसके लिए कोई इंटरिम ऑर्डर की अभी जरूरत नहीं है। दिल्ली वक्फ बोर्ड बताए कि इतने अरसे तक क्यों नहीं कभी भी कोई एक्शन लिया गया इमाम या उनके कार्यकाल पे।
इसके साथ ही अदालत ने दिल्ली वक्फ बोर्ड पर भी सवाल उठाया है कि इतना सब जानते हुए भी वो चुप क्यों रहा, जबकि रोजाना मस्जिद में आने वाली आमदनी को बुखारी के पास जाने दिया। अदालत ने बुखारी, दिल्ली वक्फ बोर्ड, Bharat सरकार समेत आठ पक्षों को नोटिस जारी कर इस बाबत 28 जनवरी तक जवाब मांगा है। अदालत ने ये आदेश जामा मस्जिद में दस्तारबंदी के खिलाफ दाखिल की गई याचिका के बाद दिया। अदालत के फैसले पर प्रतिक्रिया देते हुए इमाम बुखारी ने कहा कि हम अपना जवाब पूरी तरीके से अदालत के सामने रखेंगे।
जामा मस्जिद दिल्ली में कल दस्तारबंदी की जो मजहबी तकरीब होने वाली है, इस पर दिल्ली हाई कोर्ट ने पाबंदी नहीं लगाई। मैं इस फैस, अदालत के इस फैसले का खैर मकदम करता हूँ। अदालत में पिटिशनर्स ने जो कुछ कहा है वह हकीकत पर मबनी नहीं है। हम तमाम हकाइक को सामने रखकर अपना जवाब दावा दा, अदालत के सामने मुकर्रर तारीख में पेश करेंगे ताकि अदालत को तमाम चीज़ों से बाखबर कराया जा सके।
अब जबकि कोर्ट ने इस पूरे आयोजन को एक पूरी तरह से निजी और मजहबी करार दिया है, ये प्रोग्राम शनिवार को होगा, लेकिन अदालत ने यह साफ कर दिया है कि इस पद की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। तो सवाल उठता है कि अब जबकि Bharat स्वतंत्र राष्ट्र है, यहाँ कोई राजशाही नहीं है, तो ऐसे किसी इमाम का शाही लगाना कितना सही है?
शाही इमाम का क्या इतिहास है, इस पर भी जरा नजर डालते हैं।
मस्जिद जहानुमा यानी जामा मस्जिद जब बनी तो बादशाह शाहजहां ने उज्बेकिस्तान के बुखारा जाने ए सुल्तान उल से Isalam के मशहूर विद्वान हजरत अब्दुल गफूर शाह को दिल्ली बुलाया और इमाम बनाया गया, यानी शाही इमाम, क्योंकि इनका काम मस्जिद के भीतर आम मुसलमानों को नमाज पढ़ाने के अलावा मुगल बादशाहों का राज्याभिषेक करवाना भी था। तब से आज तक इसी परिवार से जामा मस्जिद के इमाम बने हैं। जामा मस्जिद के तीन दरवाजे हैं। पूर्वी दरवाजे से मुगल बादशाह प्रवेश करते थे, जिसे बाबा शाहजहां यानी शाही दरवाजा कहा गया। इस दरवाजे के बाईं तरफ भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का बोर्ड लगा है, लेकिन इनकी तरफ से कोई आधिकारिक ऐतिहासिक विवरण नहीं है। दूसरा दरवाजा है दक्षिणी दरवाजा यानी बाब अब्दुल गफूर।
विदेशी सैलानी यहीं से अंदर आते हैं। यहाँ पर औकफ की तरफ से सफेद संगमरमर पर इतिहास नुमा कुछ सुन्नी मजलिस लिखा है, जिसमें शाही इमाम का जिक्र है। उत्तरी गेट को बाब अब्दुल्ला कहते हैं, जिसे हम और आप आते जाते हैं। जामा मस्जिद का प्रबंधन कौन करता है, इसे समझे बिना आप इमाम, शाही इमाम और उनके रुतबे को नहीं समझ सकते। शाहजहां ने मस्जिद चलाने के लिए चार गांव की जागीर दी थी, जो 19वीं सदी तक आते आते दिल्ली शहर में कहीं बिला गए। उनका नामो निशान मिट गया। कोई और मोहल्ला या बस्ती बस गई होगी। उन्नीस सौ बासठ में दिल्ली वक्फ बोर्ड बनने के बाद जामा मस्जिद का इंतजाम बोर्ड के पास चला गया। बोर्ड के सामने शाही होते हुए भी इमाम वेतन भोगी हैं, लेकिन बोर्ड ने कभी शाही पदनाम स्वीकार नहीं किया। 1974 में जब मौजूदा इमाम अहमद बुखारी के पिता अब्दुल्ला बुखारी की बारहवें इमाम के रूप में दस्तारबंदी हुई, तब दिल्ली वक्फ बोर्ड ने मान्यता नहीं दी थी।
सोहेल जी, ये परंपरा है इनकी खानदानी, लगता है कि बगैर मान्यता का ही कार्यक्रम किया जाए।
जी हाँ, बिल्कुल, ये इनकी परंपरा इन्होंने बना ली है।
हम्म।
और माननीय ऑनरेबल हाई कोर्ट में वक्फ बोर्ड की हमने जो अपना केस किया है उसमें आरटीआई का जवाब वक्फ बोर्ड ने हमको दिया है, जिसमें उन्होंने साफ कहा है कि इस तरह का कोई कानून नहीं है कि इमाम का बेटा ही इमाम हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये भी कहा है कि दिल्ली की सभी वक्फ की जो मस्जिदें हैं उसमें से एक इमाम का ट्रांसफ़र दूसरे मस्जिद के इमाम के तौर पे, यानी कि ट्रांसफरेबल जॉब है।
हम्म।
जामा मस्जिद का इमाम मटिया महल की मस्जिद में जा सकता है, मटिया महल का इमाम जामा मस्जिद की मस्जिद में आ सकता है।
हम्म।
सोलह सौ कुछ का जो अभी आप इतिहास बता रहे थे, जब से आज तक ये वक्फ एक्ट जो जामा मस्जिद के लिए बना है या जामा मस्जिद का अलग से है, लेकिन वक्फ के एक्ट के हिसाब से जामा मस्जिद का इमाम का बेटा इमाम नहीं होता हो सकता।
हम्म। हम्म।
लेकिन 1600 कुछ से और 2014 तक ये धांधली और ये गुंडागर्दी आज तक उसी तरह चल रही है।
हम्म।
हम हमारे ही केस में कल ऑनरेबल हाई कोर्ट के आगे वक्फ बोर्ड के वकील ने ये बात कही कि अहमद अब्दुल अहमद बुखारी को उनके वालिद ने 2000 में इसी तरह दस्तारबंदी कर दी गई थी, क्योंकि वो हॉस्पिटल में थे, 2000 में ही फ़ौरन उनको इमाम बना दिया गया।
हम्म।
और इमाम बनने के बाद लेकिन वक्फ बोर्ड ने उनको 2006 तक मान्यता नहीं दी।
हम्म।
मैं आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहता हूं, वक्फ बोर्ड ने 2000 से लेके 2006 तक किसको वहां इमाम अपॉइंट किया?
हम्म। हम्म।
अगर किसी को अपॉइंट नहीं किया।
आपने आपने इस विषय में कोई आ, शायद इमाम को या आपके किसी इस्लामिक इंटेलेक्चुअल को आपने पत्र लिखा था और उसका जवाब भी आपके पास आया है।
जी जी, मैं वो भी बता रहा हूँ, वो भी मैं आपको बताता हूँ।
हाँ। हाँ।
मैंने उनको सिर्फ जो है दो छः साल तक वक्फ बोर्ड ने इनको इमाम नहीं माना, लेकिन इस आदमी की उस मस्जिद पे नाजायज़ कब्जा रहा।
हम्म। हम्म।
हिंदुस्तान में और वो भी दिल्ली की राजधानी में एक शाही मस्जिद, शाही मतलब मस्जिद का तो मतलब एक अलग है, जामा मस्जिद का एक अलग जो कंसेप्ट मुसलमानों की नज़र में है वो ये है कि शाहजहां बादशाह बहुत दीनी आदमी थे जिन्होंने ये मस्जिद बनाई। उनको ख्वाब में एक बार ये नज़र आया कि वो एक ऐसी मस्जिद में खड़े हैं कि जो जन्नत में है, और वो नक्शा उनको लगातार वो मस्जिद तीन दिन लगाई दिखाई दी। तो उन्होंने अपने नक्शे नवीसों को बुला के कहा कि मैंने एक ऐसी ऐसी मस्जिद देखी है जो जन्नत में है। तो उन्होंने वो नक्शा बनाया और वो नक्शा ये जामा मस्जिद का था जो उन्होंने कहा कि ये
तो शायद उनका सपना पूरा नहीं देखा होगा उन्होंने, उसमें एक ऐसा इंसान भी आने वाला था।
जी, ये उनका जो है, आज मुझे कहते हुए बड़ा अफसोस होता है कि आज के इमाम की हरकतों को, और आज नहीं आज से पहले के भी एक दो और जो चले गए पीछे, उनकी हरकतों को देख के शायद शाहजहां बादशाह की रूह भी रोती होगी।
बिल्कुल। कानूनी एंगल से इसको समझते हैं एम एल शर्मा जी, कानून इसको किस एंगल से देखता है?
देखिए, पूरा जो मैटर है, इस मैटर के दो पहलू हैं।
हम्म। हम्म।
एक तो इस मैटर का पहलू है सच्चाई क्या है, फैक्ट क्या है, दूसरा पहलू कानून क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जहाँ तक मेरी जानकारी में, जो मेरी जानकारी है, जो मैं समझता हूँ,
हम्म। हम्म।
इस पहलू की सच्चाई अगर देखनी है तो आपको गुरुद्वारा शीशगंज का स्मरण किए बिना आप इस पहलू को नहीं समझ पाएंगे।
हम्म।
लोग आज भूल चुके हैं, गुरुद्वारा शीशगंज में जाके देखें किस तरह से तेग बहादुर के सिर पे आरा चलवाया गया था, सिर्फ इसलिए
हम्म।
कि औरंगजेब जबरदस्ती हिंदुओं को मुसलमान बना रहा था और गुरु नानक जी की ओर से, सिखों की ओर से तेग बहादुर जी आकर के खड़े हुए।
हम्म।
उन्होंने कहा अगर मेरे को तुम कन्वर्ट कर दोगे पूरे देश के सारे व्यक्ति मुसलमान बन जाएंगे जितने Hindu हैं।
हम्म।
विशेषकर वृंदावन और काशी के ब्राह्मणों को काट काट करके उनके परिवारों को मुसलमान कन्वर्ट किया जा रहा था। एक सच्चाई है, अगर देखना है तो गुरुद्वारा शीशगंज जाके देखिए।
हम्म।
वर्तमान जो जामा मस्जिद है कब बनी, किसने बनवाई, इसके बारे में कुछ भी नहीं कहूँगा, लेकिन मुझे आज एक बात का जरूर विश्वास है कि हमारे देश में वो बर्बर आतंकवादी मुस्लिम नहीं है जो विदेश से आए थे।
हम्म। हम्म।
वो मात्र 1800 थे जो बाबर के साथ आए थे, वो या तो समाप्त हो चुके हैं या उनके परिवार सब इंडिया छोड़ के जा चुके हैं।
कुछ वंशज तो होंगे।
ये वही लोग बताएं, ये मेरा प्रश्न है आज, क्योंकि इस फैक्ट को समझने के ये फैक्ट समझना जरूरी है।
खैर ये आउट ऑफ the हम्म।
तो अब Jama Masjid नहीं, आउट ऑफ नहीं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
प्रॉब्लम ये होती है ना, आप लोग एक प्रश्न का बहस करते हैं, उल्टा सीधी सारी बातें होती है, लेकिन जड़ नहीं जानते।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज प्रश्न इस बात का है जामा मस्जिद और इमाम का।
हम्म।
अगर मैं ये कहूं कि एक Hindu मुस्लिम धर्म को मान रहा है, कर रहा है, और जामा मस्जिद में बैठ करके दूसरे हिंदुओं को जो मुस्लिम धर्म मान रहे हैं उनको भी मुस्लिम धर्म की शिक्षा देके पूजा करवा रहा है, प्रेयर करा रहा है, बहुत अच्छी बात है, कोई गलत नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो संविधान है उसके अंदर धार्मिक <coughs> कार्यों को करने की स्वतंत्रता है और इसीलिए धार्मिक जो संपत्ति है उन संपत्तियों का वास्तविक जो मालिक है वो राज्य को माना गया है, किसी व्यक्ति को नहीं माना गया है, चाहे वो हिंदुओं के मंदिर हों, चाहे वो मुसलमानों की मस्जिदें हों।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब ये मस्जिद और मंदिर चाहे किसी भी संप्रदाय के हों, उसके अगर वास्तविक मालिक अगर राज्य होते हैं तो उन स्थानों को उपयोग करने वाले व्यक्ति उसके मालिक नहीं होते, वो केवल उसके सेवक होते हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसी स्थिति में सेवकों को ये अधिकार कहां से आता है?
तो वहां पर खानदानी, हाँ, खानदानी परंपरा नहीं चल सकती।
एक मिनट, नहीं नहीं, वहां पे उन लोगों को किसी भी प्रकार का मालिकाना अधिकार किसी भी एक्ट के तहत नहीं है।
हम्म।
न तो हिंदुओं को मंदिरों के अंदर अधिकार है स्वामित्व का,
हम्म। हम्म।
हिंदुओं के अंदर मंदिरों का जो स्वामित्व है वो डिटी यानी जो मंदिर की मूर्ति है, जो प्राण प्रतिष्ठित है, उनमें मर्ज होता है।
हम्म।
इसी तरह से जामा मस्जिद की हो या दूसरी मस्जिद हो, और Bharat में जितनी भी मस्जिदें बन, बनी हैं बाद में, उनका जो वास्तविक मालिकाना हक है वो राज्य के पास में है। और चाहे इमाम हो, मौलवी हो, कोई भी हो, उनको स्वतंत्रता है, वो अपने मुस्लिम धर्म का पालन करें, लोगों को कराएं, लेकिन ये कानूनी हक से एक समाज की संपत्ति को जबरदस्ती अपने हाथ में कब्जे करके अगर वो कहते हैं कि नहीं हम इसके मालिक हैं, तो न तो संविधान इसकी इसको कहता है और नहीं कोई कानून इस बात को मानता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जामा अगर मिस्टर बुखारी जी अगर वो इंडिया के हैं, अगर ये उन लोगों में शामिल नहीं है जो हमारे देश के ऊपर आतताई आए थे, आतंकवादी थे, जिन्होंने हमारे देश,
इनका, इनके पिता को भी बाहर से लाया गया था।
माफ कीजिए, मैं किसी के ऊपर व्यक्तिगत कोई आक्षेप नहीं करना चाहता, किसी को नहीं, नहीं पिता को लाया गया नहीं, किसी को भी नहीं, नहीं देखिए, अगर आज इनको ये कहना होगा ये कौन व्यक्तित्व है, आज इनको ये स्वीकार करना होगा पब्लिक के बीच में ये कौन है, क्या ये भारतीय हैं या अभी भी वही आतताई हैं जिन्होंने हमारे ऊपर आक्रमण किया था, और उसी अंदाज में ये अगर उस संपत्ति को कब्जा करना चाहते हैं तो पूरी तरह से गलत है।
हम्म। नहीं, व्यक्तिगत नहीं है, ये सच्चाई है। सोहेल जी बताएंगे जरा, सोहेल जी इनके, इनके पिता का बताइए क्या इतिहास है। सोहेल जी। हम्म। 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 हम्म।
और मेरा कानूनी रूप से उनका कोई अधिकार नहीं बनता, कानूनी रूप से वो समाज के एकमात्र
ये वो, वो क्या है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मुझे अनिला, अनिला सिंह जी के पास जाना था, लेकिन मैं सोहेल जी को आपके सवाल के साथ जोड़ते हुए कहता हूं कि हाँ,
नहीं, एक एक लाइन में कह देना चाहता हूं, कानूनी रूप से और सामाजिक रूप से मुस्लिमों की परंपराओं के हिसाब से भी वो मात्र एक धर्म गुरु हैं उन लोगों के जो उनको अपना धर्म गुरु मानते हैं। व्यक्तिगत रूप से उनको कहीं भी वो कर सकते हैं, कुछ भी कानून का तो यहाँ कोई सवाल ही नहीं उठता।
गैर कानूनी धर्मगुरु है। हम्म, हम्म,
सामाजिक मान्यता ये संविधान सिर्फ इतना कहता है आप अपने धर्म को मान सकते हैं।
हम्म। लेकिन गुरु को शिष्य चाहिए। सोहेल जी, कोई शिष्य भी है क्या इस आदमी का?
नहीं, गुरु और गुरु और शिष्य की परंपरा गुरु और शिष्य की परंपरा की बात मैं नहीं कर रहा हूं,
चलिए सोहेल जी आप
मैं मैं शर्मा जी की बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ,
बिल्कुल स्पष्ट है।
हम्म
और ये भी मैं मानता हूँ कि बहुत सारे लोग हिंदुस्तान में बाहर से आए, उन्हीं में से एक इनका खानदान में था, ये भी बुखारा से बुलाया गया था।
हम्म हम्म उज, उज्बेकिस्तान के
और उस वक्त में जब बुखारा से, जी उज़्बेकिस्तान के बुखारा से ये लोग आए थे, और जब ये लोग आए थे तो उस वक्त इनके जो परदादा थे, जो अब्दुल गफूर साहब थे, वो वाकई एक बहुत बड़े आलिम और फाजिल आदमी थे।
हम्म हम्म
इसलिए हिंदुस्तान से नहीं पूरी दुनिया से चुन के जो आलिम था उसको यहाँ बुलाया था शाहजहाँ बादशाह ने।
हम्म
लेकिन उनको ये नहीं पता था कि गफूर साहब का बेटा या आने वाला पोता या पर पोता, एक पुरानी कहावत है कि औलिया के घर भूत, किसी को नहीं पता था कि औलिया के घर वो बहुत बड़े औलिया थे, उनके घर में ऐसे भूत भी पैदा होंगे।
हम्म
नहीं, नहीं, हम लोग लीगल डिस्कस करें, पर्सनल कमेंट मत दीजिए, पर्सनल
और शर्मा जी की बात बिल्कुल सही है।
नहीं नहीं, आप आप लीगल दीजिए, इनको बोलने
कमेंट मत करिए।
शर्मा जी, मैं मैं पर्सनल नहीं, मैं अपना, आप, मैं शर्मा जी, मैं पर्सनल नहीं जा रहा, मैं जो सच्चाई है वो बता रहा हूँ, और इस सच्चाई का मैं भुक्त भोगी हूँ।
दीजिए, उन्होंने झेला है, देखा है, बोला है, इनको बोलने दीजिए। हम्म हम्म
मैं जामा मस्जिद से मात्र डेढ़ सौ मीटर के फासले के ऊपर पैदा हुआ था और आज भी वहीं रह रहा हूँ। आज सिर्फ इतना हुआ है कि जामा मस्जिद से मैं डेढ़ सौ की जगह पाँच सौ मीटर के फासले पे आ गया हूँ, लेकिन वहीं रह रहा हूँ, मेरे बच्चे वहीं रह रहे हैं। और ये लोग आज की तारीख के अंदर, मैं लेटेस्ट आपको बात बता देता हूँ, अमेरिका के अंदर जो आतंकवादी मारा गया, क्या नाम था उसका जो अमेरिका ने मारा वहां जाके पाकिस्तान में, ओसामा बिन लादेन मारा गया।
हम्म लादेन, हम्म
कोई आदमी, कोई मुसलमान, कोई हिंदुस्तानी, कोई पाकिस्तानी या जो भी ईमान और Isalam या अपने धर्म में यकीन रखता होगा, वो ये नहीं कहेगा कि वो वाकई जो काम कर रहा था ठीक है।
हम्म कम से कम खुलेआम नहीं कहेगा, कम से कम खुलेआम नहीं कहेगा,
एक मात्र अहमद बुखारी, एक अहमद बुखारी ऐसे थे, खुलेआम नहीं, मैं कह रहा हूं कोई जो अगर इंसान होगा या इंसानियत की बात करने वाला होगा नहीं कहेगा।
वो नहीं कहेगा। हम्म
देखिए बम ब्लास्ट बॉम्बे, बॉम्बे में जो पाकिस्तान के आतंकवादी आए थे, जब उन्होंने राइफल चलाई थी तो मरने वाले बासठ परसेंट नहीं, मैं कह रहा हूं शायद बावन परसेंट, पचास परसेंट मुसलमान थे।
हम्म हम्म
किसी को नहीं पता था गोली चल रही है, ये सुहैल अहमद खान के लग रही है या सुरेश जी के लग रही है, गोली पे नहीं लिखा होता।
हम्म
ये मात्र एक ऐसे व्यक्ति थे पूरी दुनिया में जिन्होंने ये कहा कि मैं ओसामा बिन लादेन को आतंकवादी मानता ही नहीं।
हम्म
क्यों नहीं मानता, ये इनसे पूछा जाए।
हम्म
देखिए, इस परिस्थिति में जो आप कह रहे हैं, इस परिस्थिति में बुखारी जी को जिम्मेदार उतना नहीं मानूंगा जितनी जिम्मेदार मैं अपने गवर्नमेंट को मानूंगा। हमारे कानून में अगर कोई भी व्यक्ति गलत बात करता है, ये स्टेट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है तुरंत एक्शन करने की।
हम्म
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक बात है।
सवाल इस बात का है, पहली गवर्नमेंट ने और आज की गवर्नमेंट ने, दोनों लोगों ने, आज जो गवर्नमेंट बैठे हैं वो और जो पहले गवर्नमेंट में बैठे थे वो, उन लोगों ने इन सब बातों के बावजूद भी कोई भी एक्शन क्यों नहीं किया?
आज के गवर्नमेंट की प्रतिनिधि हमारे साथ है अनिला जी, आपकी गवर्नमेंट इसमें क्या कर रही है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार क्या कहे, पूरा जो देश है वो इनके बारे में कह रहा है।
हम्म हम्म
और जैसे अभी सोहेल साहब भी कह रहे थे कि एक जो सच्चा इंसान होता है, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो Hindu हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, उसकी जो वफादारी होती है वो अपने वतन के लिए होती है।
हम्म हम्म हम्म।
ये भारतवर्ष में रहते हैं, हिंदुस्तान में रहते हैं और जो टिप्पणी करते हैं वो टिप्पणियां इनकी इस प्रकार की होती हैं जैसे कि ये इस देश के हिस्सा ही ना हो।
ये यहाँ तक कि निमंत्रण भी Bharat के प्रधानमंत्री को नहीं, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को देते हैं।
जी बिल्कुल, Bharat के Bharat के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को इन्होंने नहीं
ये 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 क्या करते हैं तो हम जानते हैं। शर्मा जी का सवाल है कि आपका सरकार आपका सरकार क्या कर रही है, ऐसा इनका
देखिए, मेरा सवाल बहुत साफ है, आदमी गलत
तो ये
सवाल।
है या सही है बिल्कुल अलग बात है।
हम्म
सवाल इस बात का है, अगर कोई चीज सामाजिक रूप से गलत है, कानूनी रूप से गलत है, न्यायिक रूप से गलत है, तो उस व्यक्ति के विरुद्ध में आज तक एक्शन क्यों नहीं लिया गया?
नहीं
BJP को आए हुए भी 16 महीने से आज नवंबर 6 महीने के आसपास हो चुका है, उन्होंने आज तक क्यों नहीं एक्शन लिया?
नहीं
हम्म
आखिर क्यों? सिर्फ वोट के लिए?
हम्म
शर्मा जी जरा सा बोलने का मौका दें तो मैं आगे की बात करूं।
हम्म
अगर आप बात काट देंगे मेरे बीच में तो अगर दोनों बोलने लगेंगे तो शायद व्यूअर्स को किसी की भी बात समझ में नहीं आएगी।
हम्म हम्म
आपने बहुत अच्छी बात कही कि जब इस प्रकार का कोई इन्होंने कमेंट पास किया था तो उस वक्त की तत्कालीन जो सर, सरकार थी क्यों नहीं इनके खिलाफ एक्शन लिया गया? ये तो Congress से ही पूछना पड़ेगा।
हम्म।
आज की तारीख में अगर इस प्रकार की कोई देशद्रोही गतिविधि ये करेंगे और सरकार इनके खिलाफ कोई एक्शन ना ले तो मैं आपके सामने खड़ी हूं, आप मुझसे जरूर प्रश्न कीजिएगा और मैं जवाब जरूर दूंगी।
नहीं, मैं मैं तो सिंपल सा प्रश्न पूछ रहा
नहीं,
चलिए चलिए, हम हम हम
हूं, 6
मैंने जवाब दे दिया है
एक एक बात से आगे बढ़ते
महीने से एक व्यक्ति
और बाकी तो
हैं, एक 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 बात से आगे बढ़ते हैं।
अनधिकृत रूप से, मैं सिर्फ स्पष्ट से कह रहा हूं कि एक व्यक्ति अनधिकृत रूप से जब, जबरदस्ती एक सामाजिक संस्था में रह रहा है, सामाजिक संपत्ति में रह रहा है, उसको 6 महीने से निकालने का नोटिस क्यों नहीं दिया गया एटलीस्ट?
सोहेल जी, आप आप कुछ चीजें और बताना चाहते थे। हम्म हम्म हाँ सोहेल जी,
ये बताइए आप। आप BJP के प्रतिनिधि इस बात को जवाब दीजिए, आखिर क्यों नहीं दिया गया आज तक की नोटिस?
देखिए, मैं तो
क्यों
या या मैं मैं
मैं
एक आम आदमी को, क्यों एक सामान्य आदमी को हाई कोर्ट में जाना पड़ा पीआईएल फाइल करने के लिए, आखिर क्यों?
सोहेल जी के पास जाने के पहले मैं बिल्कुल ये ये उसी में से एक है। मैं यहाँ पर मैं दिखाता हूं कि खुद उनके भाई याया क्या कहते हैं, देखिए।
लगाओ यार इसकी।
अपने मुल्क के वज़ीर आज़म को पहले दावतनामा भेजिए। ठीक है, ये सब मानते हैं कि उनकी गलतियां रही हैं, वो एक अलग चीज़ है, गलती अलग चीज़ है, लेकिन आप अपने मुल्क को फरामोश नहीं कर सकते, क्योंकि ख़ुद हमारे मज़हब ने इस चीज़ को सख्ती से कहा है कि अपने मज़हब से वफादारी करना आधा ईमान है। तो ये तो मुल्क से एक तरह से बेवफाई हो गई ना। दूसरी बात, आपने ऐसे मुल्क के वज़ीर आज़म को दावतनामा दिया है जो हमारे मुल्क का नहीं, इस मुल्क में तमाम रहने वालों का भी दुश्मन है, चाहे वो Hindu हो या मुसलमान हो। ये सब जानते हैं कि दहशतगर्दी वहीं से पनपती है, वहीं दहशतगर्दी के अड्डे हैं, दहशतगर्दी को वहीं सिखाया जाता है, आतंकवाद को ट्रेनिंग वहाँ दी जाती है, और ऐसे मुल्क के वज़ीर आज़म को आप दावतनामा दे रहे हैं।
लिहाजा मैं पहले ये बात कह चुका हूं कि ये प्रोग्राम अगर पाकिस्तान में होता तो ज़्यादा बेहतर था, और अब चूंकि इसकी कानूनी हैसियत कोई नहीं है तो मेरा अपना मशवरा ये है कि पाकिस्तान यहाँ चूंकि हाई कोर्ट ने उसको कानूनी तौर पे नकार दिया है, तो अच्छा होगा कि पाकिस्तान जाके और वहाँ सुप्रीम कोर्ट में इसकी वो अर्जी लगा दें इसकी जीत के लिए, तो ज़्यादा बेहतर होगा।
सोहेल जी, इस आदमी को मानना पड़ेगा, ये इनके भाई है ना, लेकिन ये सच्चाई का साथ दे रहे हैं और हम्म
जी, बिल्कुल सच्चाई का साथ दे रहे हैं और मैं इनकी सच्चाई को सलाम करता हूं कि कम से कम एक और शख्स जामा मस्जिद के इलाके में सोहेल अहमद खान के बाद खड़ा हुआ जो बोलने की ताकत रखता है इमाम के खिलाफ।
हम्म हम्म हम्म
और कल तक ये इमाम साहब के बिल्कुल साथ थे, कंधे से कंधा मिला के चलते थे, सगे भाई हैं तो कंधे से कंधा मिला के चलते ही थे।
हम्म
और इनकी मुखालफत वालिद साहब के, जो मैं बिल्कुल मुझे कहते हुए शर्म नहीं आएगी कि जो अब्दुल्ला बुखारी साहब थे उनकी अगर सबसे ज़्यादा किसी ने खिदमत की, क्योंकि यह याह्या बुखारी को मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, मेरे अजीज़ दोस्त रहे हैं, सबसे ज़्यादा अगर खिदमत की तो रात दिन इकट्ठे खड़े हो रहना, वालिद की सफाई करना, वालिद के पैर दबाना, वो करने वाला सिर्फ ये शख्स याह्या बुखारी था।
हम्म
और अगर आज कहीं गद्दी का सवाल आता है और दौलत का सवाल आता है या किसी और चीज़ का सवाल आता है तो अहमद बुखारी हर उस दौलत और हर उस चीज़ पे बैठ गए जिसको वो अपनी ख़ानदानी समझते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन वो ये बात भूल गए कि ये ख़ानदानी नहीं है, ये तो हिंदुस्तान का है, हिंदुस्तान के मुसलमानों का नहीं।
बिल्कुल।
हिंदुस्तान का मतलब हिंदुस्तान का है, हिंदुस्तान में रहने वाले हर उस आदमी का है जो आदमी Hindu है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, बुद्ध है, ये हिंदुस्तान की प्रॉपर्टी है।
हम्म बिल्कुल, ये हिंदुस्तान की प्रॉपर्टी है। बिल्कुल, हम यहाँ पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद हम आकर इस कार्यक्रम को एक अलग नजरिए पे लेके जाएंगे, साक्ष्यों के साथ कि इमाम बुखारी ने क्या-क्या गैर कानूनी काम किए हैं। छोटे से ब्रेक के बाद।